और जिस तरीके से भारत में लगातार CORONA के केसेस बढ़ते जा रहे हैं, आज तकरीबन 22 लाख के पार भारत में CORONA के केस हो चुके हैं और लगातार ये बढ़ने का अंदेशा भी है। जब CORONA के केस अपने शुरुआती दौर में थे, मतलब हज़ार पंद्रह सौ केसेस थे, उस वक्त भारत में लॉकडाउन कर दिया गया था और जब अब की पूरी तरीके से लगातार बढ़ता जा रहा है, ऐसे में लॉकडाउन खुला हुआ है, लोग सड़कों पर घूम रहे हैं। ये बताता है कि सरकार कितनी गंभीर है CORONA को लेकर। हमने देखा है कि जो डेवलप कंट्रीज़ थी, चाहे अमेरिका हो, जर्मनी हो, चाइना हो, फ्रांस हो, जिस तरीके से वहाँ पर CORONA ब्रेकआउट हुआ, जिस तरीके से वहाँ पर CORONA के केसेस आए, दिन दिन में, एक दिन में हज़ारों केसेस आए और लगातार बढ़ते रहे और उनकी अर्थव्यवस्था से लेकर हर चीज़, तमाम चीज़ उनकी एकदम बर्बाद हो गई। हालांकि शुक्र है कि उनके पास जिस तरीके से मेडिकल फैसिलिटीज़ हैं, जिस तरीके से वहाँ के अस्पताल हैं और जो जिस तरीके वहाँ पर डॉक्टर हैं, रिसर्च होती है, वो उसके बावजूद भी वो कहीं ना कहीं उसको रोकने में या उससे निपटने में कहीं ना कहीं असफल रहे। और हमारे भारत में, जबकि हमारे भारत की जो हेल्थ स्ट्रक्चर है या मेडिकल फैसिलिटीज़ हैं या, या हमारे भारत में जिस तरीके से अस्पताल के हाल हैं, वो लगातार हमने आप लोगों ने देखे होंगे SOCIAL MEDIA पर, अस्पताल की छतों से पानी टपक रहा है, लोग अस्पतालों में तड़प रहे हैं। उसके बावजूद भी सरकार कहीं ना कहीं, कहीं भी ऐसा नहीं लगता कि सरकार इस मामले को लेकर सीरियस है। दोस्तों, खबर इससे थोड़ी हटके है। खबर ये है कि भारतीय क्रिकेट टीम के अहम प्लेयर रहे रहने वाले RAVINDRA JADEJA, उन्होंने CORONA में लॉकडाउन का उल्लंघन किया और जिस तरीके से CONSTABLE के द्वारा उनको पूछा गया, हम बता दें कि महिला CONSTABLE सोनल गोसाई ने जडेजा और उनकी पत्नी रिवाबा को करीब रात नौ बजे किशनपाड़ा चौक के पास रोका। सोनल ने जब जडेजा से उनका लाइसेंस मांगा और मास्क नहीं पहनने के लिए उनसे फाइन भरने को कहा तो दोनों के बीच भारी तकरार हुई। दोस्तों, ये लाइन बड़ी अहम है कि भारी तकरार हुई, आखिर किस वजह से तकरार हुई, ये सोचने वाली बात है। सोनल महिला पुलिस स्टेशन में कार्यरत है। बताया जा रहा है कि बहस के बाद सोनल को निजी हॉस्पिटल में भर्ती करवाना पड़ा। जो CONSTABLE थी उनको बहस के बाद जो मामला हुआ रात में, उसके बाद उनको हॉस्पिटल में भर्ती करवाना पड़ा। हालांकि दोनों पक्षों में से किसी ने आधिकारिक तौर पर शिकायत दर्ज नहीं कराई है। बता दें कि RAVINDRA JADEJA की पत्नी जो हैं वो भाजपा की नेता भी हैं। तो दोस्तों, ऐसी क्या बहस हुई कि जो CONSTABLE थी, CONSTABLE सोनल, उनको अस्पताल में भी भर्ती करना पड़ा और ऐसी क्या, हालांकि उन्होंने कोई शिकायत नहीं दर्ज कराई है, लेकिन ऐसी कौन सी बहस थी, उसमें क्या हुआ, कैसे हुआ कि उनको अस्पताल में भर्ती कराना पड़ा। इस दोस्तों, इससे पहले आपको याद होगा सुनीता यादव का केस जो सूरत का था, जहां पर उन्होंने BJP BJP के मंत्री के बेटे को रोका था और उनको फ़ाइन करने के लिए कहा मास्क ना पहनने पर। जिस तरीके से उनके साथ उसके बाद जो सुनीता यादव को मेंटली टॉर्चर किया गया, लगातार उनको धमकियां मिली और लगातार उनको हरेस किया गया, ऑनलाइन बुलिंग की गई, उसके बाद जिस तरीके से सुनीता यादव का हाल था, यही भी सोनल सोनल CONSTABLE सोनल जो RAJKOT की हैं, उनके साथ भी हो सकता है ऐसा कुछ ना हो, यही उम्मीद करते हैं। लेकिन जो मामला हुआ वो मामला वाकई में चौंकाने वाला है। दोस्तों याद होगा आपको, ये वही RAVINDRA JADEJA है जो अपने राजपुताना होने पर बहुत गर्व करते हैं, चाहे वो क्रिकेट का मैदान हो चाहे SOCIAL MEDIA हो, लगातार अपनी तलवारें लहराते हुए दिखते हैं। <laughs> RAVINDRA JADEJA लगातार अपनी तलवारों के लहरा लहराने वाला जो एक्शन है उसके ज़रिए कहीं ना कहीं एक जाति विशेष और एक धर्म विशेष को बढ़कर बताते हैं, जबकि भारत में जाति व्यवस्था एक बहुत ही भारत के संविधान या भारत के समाज में एक बहुत ही कलंक है जाति व्यवस्था, जिस तरीके से S C S T O B C को रखा जाता है और जिस तरीके से RAVINDRA JADEJA लगातार अपने राजपुताना होने पर गर्व गर्व करते हैं और इस तरह की SOCIAL MEDIA और लगातार कंट्रोवर्शियल उनका रहता है, चाहे वो क्रिकेट का मैदान हो चाहे SOCIAL MEDIA हो। तो कहीं ना कहीं ये दर्शाता है कि जो RAVINDRA JADEJA है वो एक जातिगत मानसिकता से प्रताड़ित हैं और कहीं ना कहीं उनके अंदर ये भाव पड़ा हुआ है कि जो राजपुताना है या राजपूत है वो ही सर्वश्रेष्ठ हैं, बाकी सब लोग निकम्मे हैं, नाकारा है। उनके व्यवहार से ऐसा सरेआम लगता है। वो पिछले कई खबरों में लगातार ट्रोल भी हो चुके हैं। उन्होंने एक SOCIAL MEDIA पर भी वीडियो भी डाली थी जिसमें वो तलवार लहराते हुए नज़र आ रहे थे और राज हैशटैग राजपूत बॉय करके उन्होंने लिखा था। तो इस तरह की मानसिकता के लोग हर जगह हैं, चाहे वो क्रिकेट का मैदान हो, चाहे एडमिनिस्ट्रेशन हो, चाहे ब्यूरोक्रेट्स हो, चाहे मीडिया हो, चाहे राजनीति हो। इस तरह के लोग हर जगह हैं जो अपनी जातिगत मानसिकता के चलते कहीं ना कहीं अपनी जो मानसिकता है उसको प्रकट करते हैं और कहीं भी बाज नहीं आते हैं। तो RAVINDRA JADEJA के साथ जो हुआ है, जिस तरीके से उन्होंने मास्क ना लगाकर उल्लंघन किया है, जिस तरीके से उन्होंने CONSTABLE के साथ आर्गू किया है, बहसबाजी की है और उनकी जो पत्नी है वो BJP नेता है। क्या BJP नेता और कार्यकर्ता, मंत्री छोटे से लेकर बड़े तक क्या इतने दबंग हो गए, उनके वो संविधान से ऊपर हो गए, कानून से ऊपर हो गए? क्या CONSTABLE के पूछने पर या उनके फ़ाइन भरने पर इतनी बहस की ज़रूरत पड़ गई थी? और आखिर ऐसी कौन सी बहस थी कि CONSTABLE को बेहोश होना पड़ा और बाद में अस्पताल में भी एडमिट कराना पड़ा? तो ये तमाम सवाल हैं जो लगातार उठते हैं। लेकिन जो BJP है या BJP के कार्यकर्ता या मंत्री उसके जिस तरीके से वो लगातार कानून का उल्लंघन कर रहे हैं और अपने आप को सर्वश्रेष्ठ मानकर चल रहे हैं, लगता है जैसे आज संविधान कहीं ज़मीनी ज़मीनी सतह पर कहीं रह ही नहीं गया।
जडेजा इतने बड़े क्रिकेटर हैं, इतने प्रतिभाशाली क्रिकेटर हैं और इतने उनके पास स्टारडम है, पैसों की भी कमी नहीं है, लेकिन अगर वो चालान अगर कटवा लेते हैं, फ़ाइन अगर भर देते हैं पाँच सौ हज़ार रुपये का, तो उनका क्या गुजर जाता। पहली बात तो ये है कि उनको ये काम करना ही नहीं था, उनको सीधे अपना मास्क निकलना था। अगर आप स्टार हैं तो आपको छूट नहीं मिलनी चाहिए और ना ही मिलेगी, कानून ये कहता है। जबकि जो कानून में आम आदमी के लिए व्यवस्थाएं हैं या धाराएं, वही एक सेलिब्रिटी के लिए भी होनी चाहिए। और यही हुआ, CONSTABLE ने अपनी जिम्मेदारी समझते हुए उन्हें का चालान करने की कोशिश की, लेकिन उसके बाद जो उनकी पत्नी थी और RAVINDRA JADEJA खुद जिस तरीके से बहस हुई वो चौंकाने वाली थी। और आप सोच सकते हैं सोच सकते हैं कि ऐसी क्या बहस हुई कि जो CONSTABLE थी उनको अस्पताल में भर्ती होना पड़ा। तो इसमें इस पर आपकी क्या राय है? क्या उनको अपने BJP नेता होने का घमंड था या अपने एक स्टारडम का घमंड था? किस तरीके का घमंड था? क्या उनकी सोच ऐसी थी कि वो संविधान से ऊपर है या कानून से ऊपर है या नियमों से ऊपर है? इस पर आपकी राय बहुत अहम है। अपनी राय ज़रूर दे ताकि हमें पता चले कि जो हम काम कर रहे हैं वो वाकई में लोगों तक पहुंच रहा है या नहीं, और लोग उससे कितना इत्तेफाक रखते हैं। हमारे काम को सपोर्ट करिए और लगातार इस तरह की खबरें जो हैं वो हम आप तक लाते रहेंगे, क्योंकि गोदी मीडिया जो दिखाएगा वो असल में एक एजेंडा है, एक प्रोपेगेंडा है। वो आरएसएस BJP IT cell के दफ्तर से स्क्रिप्ट लिख के आती हैं और वो लोगों को परोसा जाता है, जिसमें सिर्फ सांप्रदायिकता के अलावा और कुछ नहीं होता। ना तो इकोनॉमिक पे सवाल होते हैं, ना रोज़गार पे सवाल होते हैं, ना भुखमरी पे सवाल होते हैं, ना बाढ़ पे सवाल होते हैं, ना CORONA पे सवाल होते हैं। किसी भी ऐसे मुद्दे पे सवाल नहीं होगा, सवाल एक भी नहीं होता। सिर्फ उस पर जो एजेंडा होता है आरएसएस का, BJP का, IT cell का, जो स्क्रिप्ट वहाँ से आती है वही आप लोगों को दिखाती है और आपके माइंड माइंड को डाइवर्ट करती है और ब्रेन वॉश करती है, जिससे आप लोग आप लोगों के कहीं ना कहीं सोचने समझने की शक्ति प्रभावित होती है। तो इसलिए ज़रूरी है कि आप लोग SOCIAL MEDIA पर लगातार एक्टिव रहें और हमारे हम जो काम कर रहे हैं SOCIAL MEDIA के थ्रू हमारे काम को सपोर्ट कीजिए। और आप लोगों को क्या लगता है कि जिस तरीके से गोदी मीडिया का अल्टरनेट SOCIAL MEDIA बना है, क्या इसी तरीके से आने वाले दिनों में ये और मजबूत होगा? और आपकी राय बहुत अहम है, इसलिए कमेंट ज़रूर करके बताइए कि हमारी वीडियो कैसी लगी और RAVINDRA JADEJA और उनकी पत्नी का जो बिहेवियर था CONSTABLE के साथ, क्या वो संविधान संवैधानिक था या कहीं ना कहीं उनकी मानसिकता के चलते ये सब हुआ? तो इसलिए आप लोगों की राय ज़रूरी है और ऐसी तमाम वीडियो देखने के लिए देखते रहिए National Dastak.
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।